Hello Everyone, कैसे हैं आप सब लोग। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी Mutton Seekh Kabab की recipe जो कि बहुत ही tasty बनते हैं। तो आप इस recipe को ज़रूर ट्राई करिएगा। Recipe पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा। तो सबसे पहले हमें बना लेना है एक खुशबूदार मसाला, जिसके लिए एक चम्मच ज़ीरा, आठ से दस हरी इलायची, दो पीपली, दो दालचीनी, एक जावित्री का फूल, एक चम्मच काली मिर्च और वन थर्ड पीस जायफल का ले लेंगे। इसे सबसे पहले हमें ड्राई रोस्ट करना है। उसके बाद हमें इसको मिक्सी में डाल के हमें इसको पीस लेना है। तो इसको हम साइड कर देते हैं। यहाँ पे मैंने सात से आठ हरी मिर्ची ली हैं। आप हरी मिर्ची की क्वांटिटी ज़्यादा या कम कर सकते हैं। आधा किलो यहाँ मैंने मटन लिया है। आपको यहाँ ट्वेंटी फाइव परसेंट जो है चिकना जो मटन आता है चिकनाई वाला वो ले लेना है। तो इसको मैंने अच्छे से वॉश करके और मिक्सी में ना अच्छे से चला लिया था, यानी कि पीस लिया था। अब इसमें हमें जो मसाला रेडी किया था कबाबों का वो ऐड कर देना है। दो मीडियम साइज़ की प्याज है जिनको मैंने यहाँ पे ऑमलेट कट किया है और इसका जो एक्सेस वाटर था उसको भी ड्रेन कर दिया है। हैंडफुल आपको यहाँ पे हरा धनिया ले लेना है। एक यहाँ पे आपको नींबू लेना है, उसका रस ऐड कर देना है। यहाँ मिर्चों को मैंने एक बार मिक्सी में डाल के चला लिया था जिससे ये दरदरी पिस गई हैं। आप इसे कूट भी सकते हैं। अब एक चम्मच आपको यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देना है। एक चम्मच आपको यहाँ पे धनिया पाउडर ऐड कर देना है। दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देना है। नमक आपको अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें ऐड कर देना है। अब आपको सारी चीज़ों को ना बहुत ही अच्छे से मिक्स कर देना है। आपको ना इसकी मिक्सिंग बहुत ही अच्छे से करनी है ताकि ये सारी चीज़ें ना एक जान हो जाएं। अब आपको इसे एक से दो घंटे के लिए ना फ्रिज में रखना है या आप इसे ना ओवरनाइट भी रख सकते हैं। तो यहाँ पे देखो तीन घंटे मैंने इसे फ्रिज में रखा था। अब आपको हाथों में ना ऑयल लगाना है और इसके कबाब बना लेने हैं। तो यहाँ पे छोटा छोटा सा पोर्शन में हम ले लेंगे और इसके कबाब बना लेंगे। अगर आपके पास कबाब बनाने वाली सीखें नहीं है तो आप इस तरह से ना तीन स्टिक को आपस में जोड़िए और सीख रेडी कर लीजिएगा, या फिर पेंसिल पेन की हेल्प से भी आप बना सकते हैं। बहुत ही आराम से ना बन जाते हैं। ये बहुत ही tasty हमारे ये कबाब बनकर ना तैयार होते हैं। आप इस recipe को ना एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपके सीख कबाब कैसे बने। तो बस इसी तरीके से ना हमें यहाँ पे क्या कर लेना है, सारे कबाबों को तैयार कर लेना है। और देखिए यहाँ पे ना इसको इस तरह से बनाएंगे। तो देखिए से यहाँ पे मैंने जो है वो सारे कबाब बनाकर रेडी कर लिए हैं। आप चाहें तो आप चाहें तो इसे आधे एक घंटे के लिए फ्रिज में और रख सकते हैं, नहीं तो आप इसे स्टेज पे बना भी सकते हैं। तो यहाँ पे आपको अपने कबाबों को ना हल्का हल्का सा सेक लेना है। ऐसे सेकने से क्या होता है कि स्मोकिंग फ्लेवर इसमें आ जाता है और ना बड़े ही मज़े के हमारे कबाब बनकर ये तैयार हो जाते हैं। तो बस अब हमें इसे इस तरह से निकाल लेना है। अब इस स्टेज पे आप इसे ना स्टोर भी कर सकते हैं। तो मैं इसे शैलो फ्राई करूँगी। तो यहाँ पे ऑयल को हम अच्छे से गर्म कर लेंगे, फिर एक एक करके अपने कबाबों को ना यहाँ पे ऐड कर देते हैं और बस इसकी साइडें चेंज करेंगे और इसको बना लेंगे। लो फ्लेम पर बनाएंगे, हाई फ्लेम पे हम इसे नहीं बनाएंगे ताकि हमारा जो गोश्त है वो अंदर तक जो है वो अच्छे से बन जाए। I hope आपको ये रेसिपी पसंद आए। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, फैमिली एंड फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करिएगा।
अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर विज़िट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसे हम सर्व करेंगे ग्रीन वाली चटनी और लच्छेदार प्याज के साथ।